अरे आज हम बात करेंगे उन बाहन के भाईयों को यूट्यूबर के बारे में जो आप लोग का जिन्दगी से खिलिवार कर रहा है कुछ अपना पैसा कमाने के लिए किसी दूसरे का मसीन का उसके बाद आपका कोई पोड़क का पूमोट कर रहा है आपको लगड़ा है यह काम अपना पैसा कमाने के लिए कुछ भी पोड़क को प्रोमोट करता है हम लोग देखते हैं इसमें जरूर बोल रहा है मतलब अच्छा होगा तो इस तरह काम अब लोग को कोई कोई ऐसा नहीं है सब कोई खराब है है बहुत आदमी ऐसा है जो जैनूइन बात भी बताता है ले लेकिन हैम सोच भी बिज्नेस बी ऑग्रस निटिया देने से अच्छा है बिस दूसरे का बात सुनके बिज्नेस चालू कर के बहुत बहुत होागा नुकसान हो इसके बारे में बतादा ज्यादा अच्छा है तो वीडियों को बड़ों देखते रहों बहुत अच्छी और लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि हमें भी इस तरह का वीडियो बनने के लिए अच्छा लगा है तो पूड़ा माल लखा हुआ है कि देख सकते हैं यह सब माल पिसाई वाल इसमें थोरा फटका है सारा क्वाल है मैं इस वीडियो को साम के टाइम में मतलब सुट झाओ इसलिए थोरा सा यह फोड़ा सा पर्वलय होने के करन आप लोगो फोरा सकते हैं आप लोग तो अन्याप्ति है सामने आप लोग देख सकते हैं फुरा लाल यह सब बोड़ा जो है ना इसा पिसा हुआ हमाले जैसे थोड़ा सा कैमरे का यह हो गया देखिए काला लग रहा है किन्तु है एक दम लाल तो यहां से आप लोग माल ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं अच्छा जगा है और दूसरी नंबर बात है किस तरह से यहां पर पिसाय होता है देखिए काम कैसे देखिए मैनवाली बोड़ा में भरा जाए हम लोग जैसे चांद बेल्चा में मिट्टी यह सब यह क्या जाता है लेकिन आसल में देखिए यहां पर क्या हो रहा है वेल्चा करके आपका बोड़ा में मि है निटारश फाल्सटों है एक कोई फट्क है कुछ है मार्केट तुमें में забίας लेके noir केБर देखेंगे लिए में इपार करने के बाद करें देखतें यहां पर आपका जो माल निकलता है उसके इधर पर यहां पर देख्यें एक लेडिस काम कर रहा है तो उसका चहरा देखाने के लिए मना कर रहा था यहां पर इसमें मतलब गोटा वाला साबूत माल ढाला जाता है और वह दासे पावडर पॉर्म में निकल जाता है इस तरह से निकलने के बाद वह जो आप लोग डबा देख रहे हैं उसमें भर के ज़्किर होता है कि यहां पर आपका बहुत मिर्चा का पावडर उड़ता है या बहुत ही मतलब जांज लगता है तो चैनल को चाहिए कर दिया करो तक है अभी आप लोग को यह देखिए पुड़ा रेड है पुड़ा रेड है बहुत ही अच्छा कलर रसांदर कलर इसमें मिक्सिंग नहीं यह पर सन दूसरा जगा मैं इसे जगाता है इसा है लेकिन मिक्सिंग D इस बुद्ध नहीं है ज्यादा दूर नहीं है विजय वारा से साहएद 20 किलीमीटर रहसा कुछ होगा रस्ता तो आप लोग विजय वारा से स्टेशन से होके लोकल ट्रेन में भी जा सकते स्टेशन से उत्तर के अब लोग पैदल पैदल मोटा मोटे आदा घंटा जाएंगे एसमार्केट में पहुंच झाएंगे फॉल गया तो में को में में कॉंटक करता हूँ कर कोह तो इनका नंबर में यह फैस कॉमेंट में दे दूँगा अब लोक्त उन्से कॉंटक कर लेना ठीक है और यह dif के यह मार्केट में इस तरह से माल को जो पिसाय हो रहा है तो इसमें यह माल पूरा एक्सपोर्ट होगा बहार दुबाई जैसे बहुत सारा देश में जाता है बुला तो इस तरह से छटा होने यह जो माल है यह पेसा होगा नहीं है इसमें देखिए कलर वहला माले फटकी है थोड़ा सा डंटी का मतलब डंटी लगा हुआ है तो थोड़ा सा किसी में टूड़ गया है इस तरह सा यह माल उधर पैसा होता है अच्छा क्वालिटी का माल है कि कितना माल रखा हुआ है यही माल पैसा होता है यह माल जहां से पर्चेसिंग करके लाता है आप लोग को वहां पर भी लेके जाएंगे क्योंकि पूरा चीज क आप लोग को जानकरी होगा तभी आप लोग सही से काम कर सकते हो ठीक है तो तब तक आप लोग को जब तक मार्केट में लेके जा रहा हूं तब तक आप लोग चैनल को लाइक से या सब्सकाइब कर दो ताकि हमें भी इस तरह का वीडियो बनाने के लिए अच्छा लगें लेकिन दोस्तों मिर्चे का बिस्नेस करने से पहले आप लोग एक चीज जानना जूरी है मिर्ची बहुत जल्दी खड़ाफ होता है बरसात के टाइम में तो बरसात के टाइम ही मत शुरू कीजिएगा थोड़ा सा बरसात चला जाएगा उसी टाइम आप लोग शुरू करें अधिया का सबसे बरा मिर्चा मंडी है देखिए चारों तरफ खली मिर्चा छोड़कर कुछ नहीं है मिर्चा और कुछ नहीं है हम लोग दो बंदे आये हुए हैं मैं दूसरा वीडियो में भी आप लोग बताए तो इसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में देदूंगा अगर अच्छा लगै आप लोग चैनल को डिस्क्रिप्शन में चैनल को सब्सक्रीव कि दीजाएगा और अब लोग वीडियो को देख सकते हैं कि अलग से मैं इसका बीडियो बना कर रखा हूं कि कैसा में रिचा मंडी है उधर कैसे जाना है कैसे माल लेना है पूरे डिटे मैं भी एक विजनेस करता हूं